कामके जिरा जुरेल में आज विचारधीन केदी की आज चुभा मौन हो गई बता जा रहा है कि उसे गुर्वार की शाम स्वास खराप होने की वज़ा से जिलस पतार में भरतीत कराया गया था हटडे की वज़ह से मौत होना बताय जा रहा है केदी की अचारध मौत होने से जेल में हटकंप मच गया चबिलाल परटारी कुरर थाना शेतर में गाउं चिलहाटी में एक छेटशार्ट की घटना का आरोपी था जिसका मामला सीजी एम कोट में विचारा धीन था चबिलाल की गुरवार के शाम अचानक सास लेने में तकलीफ होने लगी जिसके बाद जेल प्रवंदक ने उसे ततकाल जलास्पताल में भर्दिक करवाया था आज सुभा चबिलाल की हर्ट टेक से मोत हो गई कोरोना के कहर के बीच केदी की मोत होने से जेल गिप में बंद अन्म केदियों में हड़कम पमच गया हालाकि चबिलाल को कोरोना संक्रमन होने से जेलर ने इनकार कर दिया जेलर खोमेंदर मनवाडी ने बताया कि एक माँ पहले भी केदी का कोरोना टेस्ट करवाय गया था जुसमें सभी की रिपोर्ट नेगेटिव आई थी शवको पॉस्ट मौटन के बाद परिजोन को सोग दिया गया कि रिपा उसकी मौत हो गई है क्या कारण है यह कब से यहां पर आया हुआ था यहां पर शवी लाल दरवर्टी एक मार्च में नम आया था यहां पर जुलेजल कांकरोना उसके बाद लगभग एक ठीक था तीन सब्सक्राबन में आया था सीजियम कांकर कोर्ट के कर्षटड तो यहां पर कल भी तरीक को लगभग चार वजे इसका सवांच लिन तकलिफ बताया गया तो इसको तत्काल जिलस्पताल कांकर में भरती कराया गया तो सवाचार बद इसको भरती कराया गया उसके बाद उनका कुछ टेस्ट एसजी और कुछ उनको ऑक्सिजन सिलिंडर तो इमृत पाया गया और इसका फ्म अभी चल रहा है कारण क्या बता सरा अटेक है या क्या भता है इसका कारण प्रात्मी के जो छो डॉक्टर साव रहां बोले कि इनका एकगूट divine काडियल अटेक बताया गया है तो असर कोरोना के बाद करें अगर कोरोना टेस्ट और यो कर दो कर दो का गया हो गया है इंका भी किया होगा क्या इसे कुछ इंप्टम्स मिलें प्रोना टिस्ट भी एक मेना पहले सभी करदे को किया जैता है सभी कर दो सबीकर नेज़र्यों आयता है और